एवं प्यारे मित्रों, आज हम आप लोगों को झेलम का युद्ध इस चित्र के माध्यम से आपको हम समझा रहे हैं। आप चित्र में देख रहे हैं, एक बार आप लोग चित्र पर नजर डालेंगे, देख लीजिए। ये है सिकंदर का शिविर, ये है पोरस का शिविर, ठीक है। और यहाँ से होकर सिकंदर ने नदी पार किया सत्रह मील दूर जा दूर चलकर, ठीक है। चलिए, आप लोगों को हमने पढ़ाते समय ये भी बताया है कि सबसे पहले पोरस जो है अपने शिविर को लाकर झेलम के नदी के किनारे उसने लगा दिया और वहीं पर इंतजार करने लगा सिकंदर के आने का, ठीक है। समय का विशेष महत्व होता है युद्ध के मैदान में, यही गलती यहाँ पर पोरस ने किया है। दूसरी ओर सिकंदर ने भी जैसे सुना कि राजा पोरस युद्ध के लिए आ गए हैं, वो भी जो है 110 मील की दूर दूरी 15 दिनों में तय करके वो भी आ गया और झेलम नदी के दूसरे किनारे पर अपना शिविर लगा दिया, ठीक है। आप देख रहे हैं चित्र में, ठीक। अब ये ऐसी स्थिति में इस समय ये जो शिविर लगे हुए थे इस प्रकार थे। चलो हम थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं तो आसानी हो जाती है हम लोगों को समझने में। आप देख रहे हैं, ठीक है। चलिए आप देख रहे हैं बीच में ये झेलम नदी है और ये एक तरफ नदी के दूसरे एक किनारे पर पोरस का शिविर है और दूसरे किनारे पर सिकंदर का शिविर है, बिल्कुल आमने सामने, और एक दूसरे को बिल्कुल सामने से देख रहे हैं, एक किनारे से दूसरे किनारे की ओर, ठीक, एक दूसरे किनारे की ओर एक दूसरे को देख रहे हैं। अब ऐसी स्थिति में अगर एक सामने से नदी पार करेगा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि दूसरे को दिखाई ना दे, ठीक। और यहीं पर पोरस ने गलती किया था, अगर इनको युद्ध करने के लिए आए ही थे तो इनको जो है इंतजार नहीं करना था, ठीक है, इंतजार इनको बिल्कुल इंतजार नहीं करना था, ठीक। सीधे इनको जो है नदी पार करके इस तरफ आ जाना चाहिए था, क्योंकि सिकंदर को उसी तरफ से आना था, ठीक। राजा पोरस की ये गलती थी कि अगर युद्ध का मूड लेकर अगर आप निकले ही हैं तो आप, लेकिन ये भी संभव था कि इन रथों को नदी का नदी पार कैसे कराते, ये भी नुकसानदायक था। इसीलिए इनका विचार यही था कि सिकंदर आए और किसी प्रकार नदी पार करे तो हम उससे युद्ध करें, ठीक। इसीलिए वो इंतजार करना शुरू कर दिए, ठीक है। अब सिकंदर ने ये देखा कि जिस तरह हम लोगों की स्थिति है ऐसे में सामने से नदी पार करना संभव नहीं है, तो इसने चकमा देने का निश्चय किया और इसने सोचा कि हम किसी ऐसे स्थान से नदी को पार करें जो कि पोरस की नजरों से दिखाई ना दे, अर्थात पोरस की नजरों से बचकर उसने नदी पार करने का निश्चय किया। तो इसने जो है उचित स्थान को खोजना प्रारंभ कर दिया। तो नदी के किनारे किनारे ऐसा स्थान वो खोजना चाहता था जो कि पोरस की निगाहों से बचा रहे, अर्थात नदी पार भी कर ले और राजा पोरस उसको देख भी ना पाए। तो उसने किया क्या, एक ऐसे स्थान को खोज निकाला, नदी के किनारे किनारे ये उत्तर दिशा की ओर चलना प्रारंभ किया और नदी के किनारे किनारे उसने सत्रह मील दूर चलने के बाद एक ऐसा स्थान खोज निकाला जहां से होकर नदी के बीच में एक टापू था और जो कि जिस पर झाड़ियां ज्यादा थी, जंगल था। तो ऐसे में पोरस की निगाहों से बचकर इस टापू से होकर पार कर सकता था, ऐसा उसने खोज निकाला। ठीक, और नदी, झेलम की नदी का बहाव जो है काफी उफान पर था क्योंकि वर्षा का मौसम था। <clears throat> बरसात के कारण नदी का बहाव बहुत तेज था और नदी में बाढ़ भी आई हुई थी। ठीक, चलिए, तो सिकंदर ने किया क्या, जब सत्रह मील दूर इसने एक अपने छुपाव युक्त स्थान को खोज निकाला कि जहां से होकर वो नदी पार कर सकता था, तो एक दिन चूंकि सामने से अगर दिन में जाता तो पोरस को दिखाई देता, तो नदी के दूसरे किनारे से ये पीछा भी करना प्रारंभ कर देते। तो ऐसी स्थिति में सिकंदर ने किया क्या कि इसने रात के अंधेरे में तीन चौथाई सेना को साथ लिया और एक चौथाई सेना को क्रेटरस के नेतृत्व में शिविर में ही छोड़ दिया, ताकि जरूरत पड़ जाए जब पोरस की सेना लड़ाई में उलझ जाए तो सामने से नदी पार करके पोरस की सेना पर क्रेटरस पीछे से आक्रमण कर सके। और ये भी था अगर पूरी सेना लेकर चलता तो पोरस को ये चीज दिखाई दे जाता कि ऐसी स्थिति में वहां पर सेना गायब कहाँ हो गई, तो किनारे किनारे वो भी उसके गुप्तचर भी सक्रिय हो जाते और वो जो है पीछा भी करने लगते, पोरस पीछा भी करने लगता, ये भी हो सकता था। इसलिए सिकंदर ने तीन चौथाई सेना को अपने साथ लिया, एक चौथाई सेना को शिविर में छोड़ दिया और उनको फैला के रखा कि दूर से देखने पर लगे कि पूरी सेना पड़ी हुई है। ठीक, तो वही स्थान पर उसने सत्रह मील दूर रात्र के अंधेरे में उसने दूरी तय की और रात्र में उस भयानक नदी को पार करना आप समझ सकते हैं कितना भयंकर था, लेकिन सिकंदर भी साहसी था। तो रात्र के अंधेरे में उसने सत्रह मील की दूरी तय की और यहां से होकर आप देख सकते हैं जहां पर उसने खोज निकाला था स्थान को, वहीं से उसने नदी पार कर लिया टापू से होते हुए। जब नदी पार कर लिया, अब आप समझ लीजिए उसने नदी पार भी कर लिया और पोरस को इसका पता भी नहीं चल पाया कि सिकंदर नदी पार कर चुका है। अब जब जब पोरस को पता चला तब तक काफी देर हो चुकी थी और सिकंदर नदी पार कर चुका था। ठीक है, चलिए अब हम आपको दिख, दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं सिकंदर ने नदी पार कर लिया। और जैसे ही पोरस को पता चला कि सिकंदर नदी पार कर लिया, तुरंत उसने अपने पुत्र को 120 रथ और 2000 घुड़सवारों के साथ सिकंदर को रोकने के लिए भेजा। आप देख सकते हैं, अब थोड़ा सा हम चित्र को ऊपर ले चलते हैं अब युद्ध के मैदान में, क्योंकि अब लड़ाई होने वाली है और सिकंदर ने नदी पार कर लिया। एक बटे चौथाई सेना वहाँ पर सिकंदर के शिविर में सेनापति क्रेटरस के नेतृत्व में अभी भी बची हुई है। ठीक, अब इसमें आप देख सकते हैं, चलिए थोड़ा इसको हम ऊपर कर लेते हैं। आप देख रहे हैं चित्र में ये सिकंदर की यूनानी फ्लैंक्स, ये है सिकंदर, हमने लाल कलर में सिकंदर के शिविर को दिखाया है और हले हरे कलर में पोरस की सेना को दिखाया है। ठीक, तो आप देख सकते हैं ये सिकंदर ने नदी पार कर लिया और पोरस ने अपने पुत्र को 2000 घुड़सवारों और 120 रथों के साथ सिकंदर को रोकने के लिए भेजा है। लेकिन पहले तो सिकंदर ने ये सोचा कि ये सेना की अग्रिम टुकड़ी है, बाकी सेना पीछे होगी। लेकिन जैसे ही गुप्तचरों के माध्यम से सिकंदर को पता चला कि संपूर्ण सेना ही यही है इस समय जो लड़ने के लिए आई है, तो सिकंदर ने बहुत तेजी से आक्रमण करके 400 सैनिकों के साथ पोरस के पुत्र को मौत के घाट उतार दिया। और यहाँ से जो है रथ भी पानी बरसने के कारण नहीं कार्य कर पाए और घुड़सवार सेना भाग खड़ी हुई जो बची हुई थी। ठीक है, उसके बाद सिकंदर जो है आगे बढ़ा अपने उसी तरह अपने पुराने अंदाज में जैसे वो अपने सेनाओं को रखता था। आप देख सकते हैं दाएँ बाएँ बाजुओं पर घुड़सवारों को और बीच में फ्लैंक्स जो मुख्य सेना थी इनको रखते हुए आगे बढ़ा। और जो है सामने इधर पोरस ने जैसे ही अपने पुत्र की मृत्यु का समाचार सुना, ये भी वहीं पर अपनी सेना को व्यूहबद्ध करके खड़ा हो गया और इंतजार यहाँ भी इसने करने लगा। जबकि पोरस को चाहिए था कि ये सीधे बढ़कर आक्रमण करता, तब तो सिकंदर को हो सकता है संरचना या अपनी सेना को संगठित करने का ऑफर नहीं मिलता। चलते हुए सैनिकों पर आक्रमण करना, आक्रमण करके उसे पराजित करना, ये सरल होता है कि संरचना, संरचनात्मक स्थिति में अगर सैनिक खड़े हुए हैं तो उसके मुकाबले, ठीक है, चलते सैनिकों पर आक्रमण करना सरल होता है, क्योंकि ऐसी स्थिति में वो बहुत सावधान नहीं होते। चलिए आप देख सकते हैं सिकंदर ने, ओ सॉरी, इसने पोरस ने अपनी सैनिकों को इस प्रकार लगाया है, सामने हाथियों को खड़ा किया है, आपको हम दिखा रहे हैं ये पीछे हाथियों के जस्ट पीछे पैदल सैनिकों को लगाया है और दाएँ और बाएँ बाजुओं पर जो है इसने रथों को अपने आगे लगाया है, पीछे घुड़सवारों को लगाया है। अब आप ये भी देख रहे हैं पानी बरस चुका था, ठीक है, जिसके कारण रथ भले खड़े थे लेकिन जहाँ चलने की बारी आई वो बेचारे चल नहीं पाए। जबकि देखा जाए तो सिकंदर का, सिकंदर की योजना थी कि सबसे पहले वो पोरस के बाएँ भाग पर आक्रमण करेगा, यानी अपने घुड़सवारों के द्वारा बाएँ भाग पर आक्रमण करेगा। जैसे ही पोरस का बायां भाग कमजोर होगा तो पोरस दाएँ भाग की घुड़सवार सेना को इनकी मदद के लिए भेजेगा। जब मदद के लिए भेजेगा तो संपूर्ण आक्रमण से पूरी बेग तेजी के, तेजी से आक्रमण करते हुए वो बाएँ भाग को समाप्त करेगा। जब बायां भाग समाप्त हो जाएगा तो उसके बाद <clears throat> बायां भाग भी समाप्त हो जाएगा, दाएं भाग की घुड़सवार सेना जो जाएगी वो भी समाप्त हो जाएगी, शेष बची घुड़सवार सेना को पोरस के सैनिक आक्रमण कर देंगे। ठीक, उसके बाद सेनापति यहाँ पर कोयनस था सिकंदर का, ये भी मौका पाकर दूर से होते हुए पोरस पर पीछे से आक्रमण करेगा और अच्छा युद्ध में उलझी हुई पोरस की सेना को मौका देखकर ये सामने जो क्रेटरस की सेना, सॉरी जिसको जो नेतृत्व में छोड़कर आए थे क्रेटरस को, वो जो है सामने से नदी पार करके उलझी हुई भारतीय सेना पर आक्रमण करेगा। यही हुआ भी। उसने पहले बाएं भाग पर आक्रमण किया। वैसा होता भी है कि जो युद्ध के प्रमुख जो है, जो विचारक होते हैं, जो अनुभवी जो योद्धा होते हैं, वो जैसा चाहते हैं, पता नहीं क्यों युद्ध का मैदान बिल्कुल उनके अनुरूप ही बदलता चला जाता है। चलिए, इधर सिकंदर ने बाएं भाग पर आक्रमण किया। बाएं भाग की रक्षा के लिए पोरस ने दाएं भाग से घुड़सवारों को जो है इनकी मदद के लिए भेजा, तो ये भी समाप्त हुए। इधर घुड़सवारों के द्वारा पोरस के दाएं भाग को भी समाप्त किया। रथों को आगे बढ़ाया गया पोरस के द्वारा, लेकिन रथ सैन्य नहीं काम कर पाई क्योंकि कीचड़ में रथ के पहिए धंस रहे थे। ठीक है, और इधर जो है सिकंदर ने फ्लैंक्स के पैदल सैनिकों को आगे बढ़ाया, जो कि अपने लंबे इक्कीस फीट भालों से हाथियों के महावतों को मारना शुरू कर दिया। महावत का मतलब वही हाथी चालक, जिसे हम लोग हाथियों के ड्राइवर बोलते हैं। हाथी चालक मारे गए, हाथी अनियंत्रित हुए। और इधर सिकंदर के धनुर्धारियों ने हाथियों के जो है सूंडों को और आंखों को निशाना बनाया। अब आप समझ सकते हैं नेत्रों में अगर एक छोटा सा तिनका भी पड़ जाए तो वो भी भारी होता है, तो जहां पर तो तीर घुस रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में हाथियां भी बेकाबू होकर पीछे भागते हुए अपने पैदल सैनिकों को ही कुचलना प्रारंभ कर दिया। ठीक, यानी ये भी कुचलना शुरू कर दिए। जैसे ही ये सेना संपूर्ण पोरस की सेना युद्ध में उलझ गई, सेनापति कोयनफ ने ये दाएं भाग से होकर दाएं भाग से होकर दूर से होकर सिकंदर पर पीछे से आक्रमण किया और क्रेटरफ ने सामने से नदी पार करके आक्रमण किया। तो ऐसी स्थिति में पोरस चारों तरफ से घिर गया और अंत में बंदी बना लिया गया। अर्थात इस युद्ध का इस युद्ध का अंत हो गया, जो कि पोरस भारतीय सेना को पराजय मिली और पोरस युद्ध में बंदी बनाए गए। ठीक, ये रहा आपका झेलम का संग्राम। ठीक है मित्रों, एक बार हम आपको इसको पार्ट में हम आपको फिर बता देते हैं कि आमने सामने आप देख रहे हैं चित्र में, जैसे कि जो है सिकंदर का शिविर भी सामने है, पोरस का शिविर इस तरफ है। सामने से नदी पार करना संभव नहीं था। सिकंदर ने सत्रह मील दूर चलकर एक जो है छिपाव युक्त स्थान खोज निकाला, जो कि यहाँ पर एक टापू भी था, जिससे होकर पोरस की निगाहों से बचते हुए नदी पार कर सकता था। और नदी पार करने के बाद जैसे ही ये आगे बढ़ता है उसी समय पोरस को पता चलता है कि सिकंदर नदी पार कर लिया है। तो उसने अपने पुत्र को 120 रथ और 2000 घुड़सवारों के साथ सिकंदर को रोकने के लिए आगे भेजा। आप देख रहे हैं ये है पहली मुठभेड़। यहाँ पर जो है सिकंदर ने पोरस के पुत्र को मौत के घाट उतार दिया और 400 सैनिकों को भी मार गिराया। पोरस जो है सिकंदर फिर आगे बढ़ता है और यहाँ पर पुत्र की मृत्यु का समाचार जैसे ही पोरस को मिला उसने भी अपनी सेना को व्यूहबद्ध करके खड़ा कर दिया और यहाँ पर भी उसने सिकंदर का इंतजार करना शुरू कर दिया। और <clears throat> सिकंदर को पता चला कि पोरस इंतजार कर रहा है, तो इसने भी अपनी सेना को व्यूहबद्ध करके धीरे धीरे आगे बढ़ाया। आप देख सकते हैं आगे हाथियों को लगाया, दाएं बाएं पर आगे रथों को, पीछे घुड़सवारों को और हाथियों के जस्ट पीछे पैदल सैनिकों को लगाया। ठीक, सिकंदर ने पहले इस पर जो है बाएं भाग पर आक्रमण किया, पोरस के बाएं भाग पर आक्रमण किया। तो बाएं भाग की रक्षा के लिए पोरस ने दाएं भाग की घुड़सवार सेना को भेजा, तो उनको भी नष्ट करते हुए सिकंदर ने दाएं भाग को भी नष्ट किया। ठीक, इधर जो है फ्लैंक्स जो पैदल सैनिक होते हैं, आपको उनको हम पहले पढ़ा चुके हैं, तो इनको आगे बढ़ाता है। आगे बढ़ाकर इन्होंने अपने लंबे भालों से, 21 फीट लंबे भालों से हाथियों के महावतों और हाथियों की आंखों में भालों से मारना प्रारंभ किया। और सिकंदर और फ्लैंक्स के पीछे लगे हुए यहाँ पर जो खड़े होते हैं, जैसे आपको हमने पढ़ाया है, यहाँ पर जो पूरक सेनाएं खड़ी होती थी, इसमें जो धनुर्धारी होते थे, इन्होंने तीरों से हाथियों की आंखों को निशाना बनाया। बेकाबू हाथी हो गए। उसके बाद इन्होंने पीछे हटकर अपने पैदल सैनिकों को कुचलना प्रारंभ कर दिया। अर्थात पोरस की सेना में अस्तता व्यस्तता की स्थिति व्याप्त हो गई। इधर सेनापति कोएनफ ने पीछे से होकर आक्रमण किया और इधर जो है सामने से क्रेटरस ने नदी पार करके इसने भी पोरस की सेना पर पीछे से आक्रमण किया। इस तरह पोरस की सेना कई ओर से घिर गई, सामने से फ्लैंक्स, पीछे से कोएनफ और क्रेटरस का आक्रमण। अंत में सिकंदर ने पोरस की सेना को और पराजित कर दिया, जिसमें राजा पोरस बुरी तरह से घायल हुआ और बंदी बना लिए गए। बाकी कहानी सबको मालूम ही है किस तरह राजा पोरस ने सिकंदर के वो सॉरी सिकंदर ने राजा पोरस के राज्य को वापस कर दिया, मित्रता कर ली, ये बात दूसरी है, और भारत से वापस चला गया। ठीक है, तो ये हो गया युद्ध का श्री गणेश और युद्ध का अंत। ठीक है मित्रों, उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि संपूर्ण सेना को हमने डायग्राम के माध्यम समझाने का प्रयास किया है। ठीक है, चलिए पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए।